दुनिया के सबसे महेंगे होटल की बात की जाए तो हमारे जहन में बुर्ज अल अरब का नाम आता है लेकिन ये हकिकत नहीं है दोस्तो आज हम जिन महेंगे होटल की बात करेंगे उन में बुर्ज अल अरब सबसे आखिर में आता है और भुर्ज खलीफा तो हमारे लिस्ट मे शामिल ही नहीं हो सका कौन से है ये हाटल जिना ने बुर्ज अल अरब जैसे लगजरी हाटल को ही पीछे छोड़ दिया और अगर बुर्ज अल अरब नमबर आट पर है तो सोचे नमबर वन पर आने वाले हाटल कैसी होगी तो आईए शुरू करते हैं दुनिया का वाहीच सेवन स्टार हाटल बुर्ज अल अरब के नाम से जनज़ाता है जिसके अंदर जाना ही एक बहुत बड़ी बात है बुर्ज अल अरब दुनिया का साथ वाट तॉलेस्ट हाटल है जिसको दुपई के एक आर्टिफिचल आइलेंड पर तामिर किया गया है और होटल तक पहुँचने के लिए एक खास प्राइविट ब्रीज बनाए गया है इस सेवन स्टार होटल की सबसे मशूर भाग यहां पर मनाए गया अंडर वाटर रेस्टरेंड है जहां एक सबमेरिन के जर्ये गस्ट को पहुँचाय जाता है इसे के साथ साथ बुर्ज अल अरब का अपना जातिय प्राइविट हैलिपेड भी है जो हाटल की छट पर बनाए गया है बुर्ज अल अरब के रॉयल स्ट में सिर्फ एक रात गुजारने का किराया 28,000 डॉलर है जो तक्रीब अन 21 लाख रुपे के बराबर बनते है यह दो फ्लॉर पर मुसत्मिल है जिसको बरपूर महारत के साथ 22 करेट गोल्ड से सजाए गया है इसे के साथ साथ इसमें प्राइवेट डाइनिंग एरिया बटलर स्पा और प्राइवेट लांच भी शामिल है नमबर साथ रॉयल स्ट दपलाजा अब बारी आती है न्यूयर्क के हाटल दपलाजा के रॉयल स्ट के किस स्ट में दाखिल होने के लिए गैस्ट को एक प्राइवेट लिफ्ट में भेजा जाता है ये प्राइवेट लिफ्ट सिर्फ और सिर्फ रॉयल स्ट के गैस्ट ही इस्तमाल कर सकते हैं 400 स्क्वेर फिट में फैले हुए इस स्ट में श इसे फिफ्ट एवेन्यू का शांदार नजारा देखर बाहर जाने का दिल ही नहीं करता और बाहर कोई जाये ही क्यों क्योंकि इस रूम के साथ 24 अवर फ्री बटलर सर्विस मौजूद है जो आपकी हर मांग पूरी करने के लिए तयार बटे हुए और यहां पर एक रात इस विला के सबसे खास चीज इसका प्राइविट टेंपरेचर पूल है जहां प्राइविट वाटर फूल भी मौजूद है और यहां सिर्फ एक रात गुजारने का किराया 45,000 डालर है जो 34,000,000 रुपे बनते है नमबर पांच मौरा का सुईट है यह हाटल मालदे उसमें माजूद है दोस्तों आप सिर्फ इमेजिन करें कि आपके बेड्रियूम में के इर्द गिर्द पानी हो और उसमें पानी के अंदर शामल किया गया है इसे के साथ साथ गेस्ट को प्राइवेट शेफ्ट प्राइवेट बार प्राइवेट जीम और प्राइवेट इंफिनिटी पूल भी दिया चाता है और यहां एक रात गुजारने का किराया 50,000 डालर है लेकिन यहां पर एक मसला और भी है इस होटल की शर्थ है कि मुराका सुईट जो भी बुक करवाएगा वा कम से कम इस सुईट में चार दिन स्टे करेगा चार दिन के दो लाख डॉलर जो बनते हैं डेड़ करोड रुपे अजार स्टे के इस सुईट में चार बेडरूम, लिविंग रूम, डाइनिंग रूम, प्राइविट टेरेस और प्राइविट जैकुजी भी है जिसमें बैट कर समंदर के पैनरमिक नजारों का मजा ले आ जा सकता है इस सुईट में प्राइविट बीट से लेकर प्राइविट स्पा तक तमाम सहुलियत माजुद हैं जहां गैस्ट अपनी मर्जी और अपने टाइम पर किसी भी वक्त कोई भी सर्विस इस्तेमाल कर सकते हैं और इस लगजरी सुईट में सिर्फ एक राग गुजारने का किरा तिरेपन हजार डालर है जो 40 लाख रुपे बनते हैं नमबर तीन टाइव वार्नर पेंटाउस न्यू यॉर्क में माजूद 4 सीजन सो हाटल में ये है टाइव वार्नर पेंटाउस तेरालिस सो स्पेर फुट पर पहले इस पेंटाउस को बनाने में 50 बिलियन डालर का यहां शीशे से बने वालकनी से पूरे न्यू यॉर्क का 360 डिग्रिस नजारा आसानी से देखा जा सकता है यहां के बेडरूम की दीवारे मैकरे नामी मूती से सजी हुई है जिसको मदर ओफ आल पल्स भी कह जाता है इसी के साथ साथ इस स्वीट में मास्टर बेडरूम, प वक्स तयार खड़ी रहती है इस पेंटाउस में सिर्फ एक रात गुजारने का किराया साथ हजार डॉलर है जो तक्रीबन 45 लाख रुपे बनते है नमबर डू एमपथी स्वीट डपल्स लास वेगास में माजूद हाटल डपल्स दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा महंगा हाटल है यह हाटल आर्ट का शौक रखने वालों के लिए हीरा है इस हाटल में MP3 स्वीट में शामिल है दो मास्टर बैडरूम मसाज टेबल जपूजी लो लास वेगास स्ट्रीब के बिलकुल उपर बनी हुए है एक प्राइवेट सॉल्ट सेलेक्शन रूम और एक आर्ट क यह सबमरीन हाटल दुनिया का सबसे महगा तरीन हाटल है यह सबमरीन हाटल सेंट लूसिया में है और यह अपने गेस्ट को करेबियन सी की हतूत में ही रखता है इस सबमरीन हाटल में गेस्ट को वह तमाम सहुलियत मिलती है जो किसी बड़े से बड़े फाइव स्टार हाट देख सकते एजी के साथ एक प्राइवेट शेप जो 24 गंटे दुनिया का कोई भी लजीज खाना बनाने के लिए तयार बैठा होता है लगजरी बेट्रूम जहां पर लेट कर सुकून से समंदर की दुनिया का नजारा एंजोई किया जा सकता है और कामकाज की तो टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं उसके लिए एक प्राइवेट पटलर हर वक्त गैस्ट के हुकम का वेट करता है लवर्स दीब लगजरी सबमरीन में इसके अलावा बहुत सारी आशिस सहुलियत भी है जिनको लबजों में बयान करना मुम्किन नहीं है इसे एक खूबसुरत राज का किराया डेट लाग डॉलर है जो कि एक करोड बारा लाख रुपे बनते तो दोस्तों आपको इनमेट से कौन सी होटल सबसे सुन्दर लगे अगर आपको किसी एक होटल में जाने का माखा मिले तो आप कान सी होटल में जाना ज़ादा पसंद करेंगे हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएगा अगर आपके बड़े अच्छा लगा हो तो इस वड़े को लाइक करेगा शेर करेंगे जादा से जादा लोगों तक और ऐसी और भिरोचिक जानकारियों के लिए सब्सक्राइब करें हमारी यूटूब शेनल को और फेस्बूक पर फालो करें हमारे पेज को धन्यबार